डॉक्टर abdul kalam का जन्म 15 अक्टूबर 1931 को तमिलनाडु के रामेश्वरम में हुआ था। इनके पिता का नाम जैनुलाब्दीन तथा माता का नाम अशिअम्मा था। वह एक मध्यमवर्गीय परिवार से थे। अब्दुल कलाम ने ईमानदारी, अनुशासन तथा देश प्रेम अपने पिता से सीखा। उन्होंने अपनी प्रारंभिक शिक्षा पास के ही स्कूल से पूरी की। उन्होंने अपनी उच्च शिक्षा सन 1950 में तिरूचिरापल्ली के सेंट जोसेफ कॉलेज से पूरी की। उसके बाद उन्होंने मद्रास इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी से एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग की पढ़ाई की। पढ़ाई पूरी होने के बाद उन्होंने सन उन्नीस सौ अट्ठावन में ड ई शून्य त ई शून्य ड ई शून्य एंड प ई शून्य में तकनीकी केंद्र में वरिष्ठ वैज्ञानिक सहायक बने। उन्होंने कुछ साल अंतरिक्ष अनुसंधान समिति में भी काम किया। apj abdul kalam का पूरा नाम अवुल पकिर जैनुलअबिदीन अब्दुल कलाम मसूदी था। वे मिसाइल मैन तथा जनता के राष्ट्रपति के नाम से भी जाने जाते थे। इन्हें पद्म भूषण तथा भारत रत्न से भी सम्मानित किया गया। ये भारत के ग्यारहवें राष्ट्रपति सन 2002 नियुक्त हुए थे। ये 2002 से 2007 तक राष्ट्रपति के पद पर कार्यरत रहे और देश के विकास में अपना योगदान दिया। 27 जुलाई 2015 को दिल का दौरा पड़ने के कारण इनका देहांत हो गया। इनका अंतिम संस्कार पूरे सैन्य सम्मान के साथ किया गया। द ओ शून्य अब्दुल कलाम एक महान वैज्ञानिक थे। ऐसा कहा जाता है कि वे कुरान और भगवद गीता दोनों का अध्ययन किया करते थे। वह भारतीय अंतरिक्ष विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी संस्थान के कुलपति भी थे। उन्होंने इसरो के कई अंतरिक्ष प्रोग्राम को सफलतापूर्वक पूरा किया।